सिर्फ एक पत्ता पुराने से पुराना घुटनों का दर्द, कमर दर्द, किसी भी तरह की चोट लगी हो या फिर एड़ी का दर्द हो या फिर हमारे हाथों की कलई का दर्द है, बिल्कुल ही मिनटों में खत्म हो जाएगा। दोस्तों आज मैं आपको बताने वाली हूँ कि आक का जो पौधा होता है इसके पत्ते कितने उपयोगी हैं, खासकर जोड़ों के दर्द के लिए। तो ये जो आक का पौधा है दोस्तों आपको कहीं भी मिल जाएगा, बहुत ही आसानी से लग जाता है ये और सड़कों के किनारे तो आपको हमेशा दिखेगा ये। तो बस आपको क्या करना, आक के पौधे की इन पत्तियों को लेना है। इसकी जो पत्तियां होती हैं दोस्तों, आयुर्वेद में इनका बहुत ज़्यादा महत्व है, बहुत ज़्यादा मेडिसिनल प्रॉपर्टी है दोस्तों। खासकर जोड़ों के दर्द, हड्डियों के दर्द से राहत दिलाती हैं इसकी पत्तियां। इसकी पत्तियों में कुछ ऐसे रसायन होते हैं जो हमारे जोड़ों के दर्द को बिल्कुल ही खींच लेते हैं, सूजन को कम कर देते हैं। तो जैसे ही इन पत्तियों को मैं तोड़ती जा रही हूँ, आप देख सकते हैं इन पत्तियों में से एक हल्का सा दूध सा निकल रहा है, सफ़ेद सफ़ेद सा। तो दोस्तों इस दूध जो होता बहुत ही ज़्यादा थोड़ा जहरीला होता है, इस बात का आप बिल्कुल ध्यान रखें। ये दूध हमारी आंखों पर नहीं लगना चाहिए। ऐसा कहा जाता है अगर ये दूध आंखों पर लग जाता है तो अंधापन आने का डर रहता है। इस बात का आप बहुत ध्यान रखें, आंखों में लगना नहीं चाहिए। थोड़ा जहरीला होता है, परंतु दोस्तों जोड़ों के दर्द, सूजन को कम करने के लिए, डायबिटीज़ को ख़त्म करने के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। तो इसकी जो पत्तियां हैं दोस्तों, आपको क्या करना है, इसकी पत्तियों को यदि आप अपने जोड़ों में बांध लेंगे, मान लीजिए घुटने में दर्द है तो इस पत्तियों में थोड़ा सा सरसों का तेल लगाकर हल्का सा पत्ती को गर्म करके यदि आप अपने घुटनों में लगा लेंगे और उसके बाद धागे से लपेट लें, आप ऐसे तो घुटने से गिर जाएगा ये पत्ता, और फिर आप उसे कुछ समय तक रखें, आप देखेंगे बिल्कुल ही घुटने का दर्द खत्म हो जाएगा। आपको इन पत्तों को थोड़ा सा गर्म करके ही लेना है दोस्तों। तो मैंने एक तवा लिया है, पुराना तवा लिया है जिसका प्रयोग मैं बहुत कम करती हूँ, और तवे के उल्टे हिस्से पर मैंने इस पत्ते को रखा है प्रिकॉशन के लिए, क्योंकि थोड़ा जहरीला पौधा होता है तो क्यों ना हम सावधानी पूर्वक इस काम को करें। तो चलिए अब क्या करना है आपको दोस्तों, इसमें लगाना है तेल। सरसों का तेल लगाएं यदि है तो, कैस्टर ऑयल है, अरंडी का तेल है, वो लगा सकते हैं आप। आपके पास यदि तिल का तेल है तो आप वो भी लगा सकते हैं। बहुत ही बढ़िया दर्द निवारक होता है तिल का तेल। तो मैंने तो यहाँ भी सरसों का तेल लगाया है दोस्तों, क्योंकि सरसों मस्टर्ड ऑयल ज़्यादातर हम सभी के पास होता है। खूब अच्छी तरह से आपको इसे पत्ते में लगा लेना है और इस पत्ते को आपको अपने जोड़ों के दर्द पर बांधना है, चाहे वह गर्दन का दर्द हो, चाहे कोहनी का दर्द हो, या कलाई का दर्द हो, या पुराने से पुराना कमर दर्द हो। गैस के ऊपर तवा रख दिया है, आप देख सकते हैं तवे को मैंने उल्टा रखा है और पत्ता गर्म होना शुरू हो गया है। बीच में एक से दो बार पलट लें। ये देखिए अब आप देख सकते हैं पत्ते का रंग बदलने लगा है दोस्तों, और तुरंत ही इस पत्ते को अब आपको गरम-गरम लगाना है। कहाँ पर? जहाँ भी आपको जोड़ों में दर्द है, चाहे घुटने में है तो घुटने में आप लगा सकते हैं, आप चाहे तो एड़ी के उसमें लगा सकते हैं, आप चाहे तो गर्दन के दर्द में भी इसे लगा सकते हैं।
तो ये देखिए, कलई के दर्द के लिए अब आपको लगाना है दोस्तों तो चलिए मैं बताती हूँ कि उसे आपको किस तरह से लगाना है। तो पत्ता अच्छा थोड़ा गरम गरम ही लगाएँ ताकि वह दर्द को खींच सके। बहुत से लोग तो इसके पत्तों को पीस कर इसका पेस्ट बना लेते हैं और उसके पत्तों के पेस्ट में एक चम्मच नमक डालकर उस पेस्ट से मसाज करते हैं अपने जोड़ों पर, चाहे घुटने का दर्द हो, कमर का दर्द हो, फिर कोई मोटा कपड़ा बाँध लें ताकि उसका असर बना रहे, गर्माहट बनी रहे। तुरंत ही जोड़ों के दर्द से राहत मिलती। कई बार हमारी कलई लचक जाती है, चाहे बच्चे हों, चाहे बड़े हों, चाहे घर के वृद्ध व्यक्ति हों, तो इस तरह का दर्द होता ही रहता है। बच्चों को भी कई बार कलई लचक जाती है हाथों में और बहुत ज़्यादा दर्द होता है, तो बहुत ही अच्छा तरीका है। अब यहाँ पर आप सरसों का तेल ले सकते हैं, मैंने कैस्टर ऑयल लिया है। अरंडी का तेल भी जोड़ों के दर्द से राहत दिलाने में बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद है। ये देखिए, और आपको हल्के हल्के हाथों से इसमें मसाज करना है। तेल की जैसे मसाज करेंगे ना दोस्तों, तो तुरंत ही इसका असर आएगा। आप चाहें तो इस तेल में थोड़ा सा हल्दी मिला सकते हैं दोस्तों। हल्दी और तेल का जब प्रयोग किया जाता है तो भी सूजन बहुत ही तेज़ी से कम होती है। बहुत से लोग तो दोस्तों ये आक का जो पौधा होता है ना, इसके जो फूल होते हैं, इसके फूलों को पानी में उबाल कर उस पानी को यदि पानी में अपने पैर डुबाकर, एड़ी को डुबाकर बैठते हैं थोड़ी देर 10-15 मिनट, तो भी एड़ी के दर्द से, एड़ी की सूजन से आराम मिलता है। तो ये देखिए, बहुत अच्छी तरह से मैंने कलई की मसाज कर दी है। और अब आपको क्या करना है दोस्तों, इस पत्ते को आपको इसमें बांध लेना है ताकि पत्ता अच्छी तरह से चिपका रहे। और एड़ी में है अगर दोस्तों दर्द, तो आप रात के समय इस पत्ते को बांधें और मोजे पहन लें ताकि वो पत्ता पूरे समय चिपका रहे। और अब आपको क्या करना है, तवे में जो हमने पत्ता रखा है, आक का पत्ता, हल्का गरम गरम ही है ये पत्ता, इस पत्ते को आप इसमें लगाएं, धागे से बांध दें और क्या चाहे तो कोई कपड़ा लपेट लें। तुरंत ही जोड़ों का दर्द जो है पुराना से पुराना, भयंकर से भयंकर घुटने का दर्द, हाथ का दर्द, एड़ी का दर्द, कमर का दर्द बिल्कुल ही जड़ से खत्म हो जाएगा। और प्राचीन काल से ही दोस्तों आक के पत्तों का प्रयोग किया आता जा रहा है इसी तरह के जोड़ों के दर्द से राहत के लिए। तो सारे तरह के दर्द, जो जोड़ के दर्द हैं, वह बिल्कुल ही ठीक हो जाते हैं। मैंने एक धागे से इस पत्ते को बांध दिया ताकि गिरने ना पाए और इसका असर होता रहे। गरम-गरम इस पत्ते को बांधें, आप चाहें तो कोई कपड़ा भी लपेट सकते हैं। तुरंत ही आप देखेंगे आपको हड्डियों के दर्द से, मा-, मांसपेशियों के दर्द से आपको आराम मिलेगा और बहुत ही फ़ायदेमंद है दोस्तों। आयुर्वेद में भी इस पौधे का बहुत ज़्यादा महत्व है, बहुत सी दवाइयों में इसका प्रयोग किया आता जाता है। तो दोस्तों इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। साथ ही साथ मेरे चैनल Tips Theatre को यदि अभी तक आप लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर करें, कमेंट जरूर करें दोस्तों वीडियो कैसा लगा। Thank you.